सुख समरिद्धी नौकरी आदी के लिए हुली में करें ये अचूक उपाय और टोटके और लाब उठाएं दोस्तो नमस्कार अप्टिमम वीडियो देरादून में आपका स्वागत है अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो किर्पा करके जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए जिससे भविश्य में आने वाले मेरे इस तरह के वीडियो आपको मिलते रहें तो दोस्तो होली के दिन जो उपाएब आपको करने हैं वो इस प्रकार है पहला है होली की रात को सरसो का चौमुखी दीपक घर के मुख्य द्वार पर जलाएं और उसकी पूजा करने के बाद भगवान से सुख समरिद्धी की प्रासना करें या उपाए हर बाधा का निवारन करता है नमबर दो यदि व्यापार और नौकरी में उन्नती ना हो रही हो तो 21 गोमती चक्र लेकर होली का धन की रात को शिवलिंग पर चड़ा दें इससे बिजनेस और नौकरी में फाइदा मिलेगा नमबर तीन हर मनोकामना की पूर्ती के लिए होली के दिन किसी गरीब को भुजन कराएं नमबर चार यदि आपको रहु परेशान कर रहा है तो नारियल का एक गोला लेकर उसमें अलसी का तेल भरें और उसमें थोड़ा सा गुड़ डालकर जलती होलीका में डाल दें इससे रहु का बुरा प्रभाव समाप्त हो जाएगा नमबर पांच है धन की हानी से बचने के लिए होली के दिन मुख्य द्वार पर गुलाल छिड़कें और फिर दो मुखी दिपक जलाएं और धन की हानी से बचाओ की कामना करें गिपक के बुझ जाने पर उसे होलीका की अगनी में डाल दें नमबर छे सुक्ष समरिद्दी के लिए होलीका में घी में भीगाई दो लॉंग एक बताशा और एक पान का पत्ता चड़ा कर ग्यारा परिकरमा करनी चाहिए और होलीका में नारियल का बुरादा डालना चाहिए नमबर साथ अगर आप बेरोजगार हैं तो होली की रात को बारा बजे एक निम्बू लेकर चौराहे पर जाएं और उसके चार टुकड़े करके चारो दिशाओं में फैंक दें और बिना पीछे मुड़े घर वापस आजाएं नमबर आठ होली का देहन के बाद उसकी थोड़ी सी राग घर ले आएं उसमें थोड़ी राई और नमक मिलाकर रख लें इससे भूत प्रेत वा नजर दोश दूर होते हैं नमबर नो शीगर विवा के लिए एक पांच सुपारी हल्दी की गांट शिवलिंग पर अर्पित करें इससे आपका शीगर विवा हो जाएगा नमबर दस है दोस्तो होली से शुरू करके बजरंग बान का पार्ट 40 दिन तक करें इससे हर मनोकामना की पूर्ती होती है तो दोस्तो इस जानकारी को लाइक और शेयर जरूर करें जिससे आपके दोस्त और परिवार वाले भी इसका लाब उठा सकें दोस्तो आपका वीडियो देशने के लिए बहुत बहुत दन्यवाद